बच्चों मैं आपका अपना केमेश्टी टीचर सेकर सन आप लों के लिए लेक्चर नमर फाइब लेकर आयों और जो की केमेश्टी का बहुती ज्यादा बेसिक कंसेप्ट है तो मुझे उम्मीद है कि आपको प्रिवियस जो लेक्चर है चार लेक्चर आसानी से समझ आ गये ह बच्चों के लिए और मैं आप लोगों को बता दूँ कि यह जो लेक्चर है पहुती ज्यादा यूनिक लेक्चर है क्योंकि इस लेक्चर में हमें पूरे जितने भी केमिश्टी में कंपाउंट्स होते ना जिस चीछ से केमिश्टी बनी है उन सब के बारे में नॉलेज मिल तो सबसे पहले इस टॉपिक का नाम बता दूँ टॉपिक का नाम है टाइप्स ऑप और्गेनिक कंपाउंट्स ठीके बैटा पैन कॉपी साथ लेके बैटे और जम में यूडियों खदम गर दो तो उसको प्रोपर तरीकी से इसका चार्ट बनाके अपने सामने वाली दीवा खुली सरंगला है अगर आपकी कार्बन इस तरह है और ये वाला कार्बन इस से कनेक्ट नहीं है उसका डूपिछेंट से क्लोज़ दॉटीथ जाने आप तेता पेटा के लो कुलोज चञेंट dowlt box में आपको पता है कि अगर पर मैं एक कॉरी बंद केट मसत्तोयBe अगर carbon atom एक दूसरे से attach हो के एक पूरी बंदी है एक बिल्कुल चक्रियस रचना बना रहे हो तो उन्हें बोलते हैं बीटा किलोईच जैन क्या बोलते हैं किलोईच जैन अब चलते हैं next जो आपकी open chain जो है वो two type ही होती है पहली जो है यह होते हैं पंचेन में saturated compounds क्या होते हैं saturated compounds और second type है वो होते हैं unsaturated compounds क्या बोलते हैं unsaturated compounds तो पेटा यहाँ पर ध्रा नगरना saturated में इसे में learn करने की सिंपल सी ट्रिक बता रहूं saturated में जो ऐस है इस से लर्ण कर सकते हैं सिंगल बोल्ड मैंने saturated के नाम से बता दिया इसको लर्ण करने की एक सिंपल सी ट्रिक से सिंगल बोल्ड मतलब ऐसे सारे compounds जिनमें क्या मिलता है सिंगल वह सारे क्या होते हैं saturated compounds अब मैं पूछूँ अन-saturated compounds तो आप सब लोग जानते हो chemistry में ट्रिक टैस्ट पॉंड होते हैं सिंगल डबल और ट्रिपल जब सिंगल वाले को saturated बोलते हैं तो डबल और ट्रिपल वाले क्या बोलते हैं अन-saturated compounds क्या बोलते हैं अन-saturated compounds मैं जो भी बात भोड़ रहा हूं उसको प्रोपर तरीकी से सोने ध्यान दें और उसको तुरंद लिखते चाहिए आप सुनों हिंदी में माले बच्चे इन्हें संत्रप्त योगिक और असंत्रप्त योगिक के नाम से जनते हैं संत्रप् मतलब double or triple on to आप इन्हें इंग्लिस में हिंदी में कैसे भी डेंगर से कर सोँ नाम से वो, यह जो saturated compounds होते हैं इनको बोलते हैं श्बहुते हैं या मुद्त रिटा यज और आलकेन , और जो unsaturated compounds होते हैं इनको बोलते हैं और溫्र यहां से स्अचुरेति बात अन और single bond यहां पर यह हन जाए करना लेकर द इडक्न से बना हुआई है यहां पर यहमिंद ऑद यहां पर एल्ध आपर इन प्लस एंड यहाँ पर नम्मर ऑप कार्बन एक है तो केमिश्टी में एक से दस्ता गिंती सबीश्वेंट जानते हैं यह तो मैंथ दो एंट तो एंथ तीन प्रॉप चार को ब्यूट पांच को पैंट हैक्स हैट और नॉन डेट एक से दस्ता कांटिंग सब्सक्राइब उसी हिसाफ से यहां पर जो एल के उसका मतलब है गिंती सुद्व भासांगोरों को गिंती एक से नम्बरों कार्वरेटर्स की गिंती कितने हैं और उनको एल की लेंग्विज में लिखते हैं मैथ एट ग्रॉप यूट एक्सेट और नॉन डेट नेक्स्ट लेट यहां पर यहां पर यह भी कि अध कि प्लस इन से बने भी हैं जाने माले इन समय इंग्लम पर यहां पर नाजी का होगी कें के अल-ध फ्लस आय हुआ है यहा पर जो नोटिस करने वाली चीज है ये पीछे हवाला सफिक्स जिसे बोलते अनुलग हगा कि जो हड़ के हुए इन sulf supervisor होते है इन texto c अनुलग और सपिक्स का मतलब संद्व किसी तौह पीछे अनुलग हगा उस्से बोलते tick और किसी भी नाम के जो पहले लगता है उसे बोलते हैं पूर्म लगने, पूर्म लगन मतला पहले लगने वाला, उसे बोलते हैं इंगलिश में प्रिफिक्स, तो यहां पर एलकेंस का जो अनुलाग में होता है, वो होता है इन, एलकेंस का होता है इन, और एलकेंस का होता है आ लगाएंगे यह आपको बहुत अच्छे तरीकी से लगाएंगे अब बात करते हैं इनके जनरल फॉर्मूले की जनरल फॉर्मूला होता है इनका cn h2n plus 2 क्या होता है cn h2n plus 2 अगर इस फॉर्मूले में मैं इसलों कर सी एmpॉला के फॉर्मूलें? और यस तो समझे ला एक ही ऐलकेन की फॉर्मूले से दोनों इस एलकेन के फॉर्मुले में से माइनस तो करना है एलकेन बन जाएगी ऐलकीन में से माइनस तो करेंगे तो चीप गलेulates के बावलनेट में नेक्स देख़े लगी से जितने प्लस अखिनिए चिंदी में इंदी मेंilateral विलते इंगिल्स न बहितोग है यह कभी यह यही वर्डों हें यह बेंड नाकम मतलब होते हैं चिर्धे जतने भी होते हैं यह कम प्लस अफिनधो अब र술 कियासिल होते हैं क्योंकि जितने भी एल्केइन होते हैं जितने भी एल्केइन योगिक होते हैं जी इस्टेबल होते हैं समझे था है और जो घ्रम औ ciudव क्षेबल होगा वह उतनी कम पाॉझस पन्जिपल होता है कि अगर मैं stable हूं तो मेरे को दूसरी चीज से react करना ही ज़्रोद नहीं है मतलम में कम react करूंगा ठीक है और अगर मैं unstable हूं तो मि मैं किसी भी दूसरे हान तीसे बन игр रियक्षन करूँगा तो मै more reactive हो जाओगा अधिक किरियासिल हो जाओगओ क्म किरियासी होने का Canoc Why This । आ अदिगिस्ताही है इसल्unn comprend आपके south peak Heya ऊफ ऑलिविंज O-L-E-F-A-I-E-N-S ओलिफिन्स सबस्सक्ति के याद रखो विए ऐल किन के साथ कराते हैं तो हम एंग ओएल लाइग सब्स्टांस मिलता है और इसी तेलिय पदार्थ इस ओएल के नाम पर ही इन्हें बोलते है आगे पड़ाओंगों मैं तो में क्या मिलता है कोई चांस ऑर लाइक संटांस मिलता है जिसकी वज़े से हम एंगे बोलते है ओलिफिन्स और जो ऐलकार होती है उने बोलते है ऐसी ट्ली एंग का मतलब क्या होता है वह बताने वाए जहां से देगो यह वाला अपका जंडल हो गया उपन चैन में हीमार रवास करातू छिरायो सब्सक्राइब याद करना याद करना है बागी दोनों ऑटोमाटिक आ लेंगे यह सारी बेसिक चीजे में अच्छी स्वाइं प्रफिंस क्योंकि क्या होता है पैरम प्लास अफीन दोगड़ों से मिलके बना होता है पैरम प्लस अफीन कं प्रिया सी इनको बोलते हैं औली कि प्लकाइब आप मतलाब एस इसलिए अटलेंस एलखाए इस मतलब एस्टेकर में अब आप जो नेस्ट हम बात करेंगे बर्गी करण की कि अब यह बना पाइट कम्टिट हो चुका है तो यह वीडियो को रोक के अच्छे से वीडियो पोज करके यहां पर यह सारी चीचे आपको अच्छे से नोट में लिखना है क्योंकि मेरे पास बड़ा बोड़ता इसलिए मैंने यहां पर कुछ सारी चीज़े लिखना के लिए तो यह सारी चीज़े आपको याद हो जिए किलोचिंज होती है वह तू टाइप की एकजमपल जैसे यहां पर आपको पता है आपके सबने तना प्लाएउ विए कर दिए या उस जो पर जो लाइन लुँशाच करती है उस कोनर क्या होता है यहां पर इसे बोलते हैं हिंदी में समचक्रिय है नाम से पता चाल रहा है समचक्रिय है एसी चक्रिय रचना जिसमें समान कार्वन परमाण हो है समान परमाण हो बिसम चक्रिय है ऐसी चक्रिय सरचना जिसमें असमान परमाण हो मतलब एक से ज्यादा परमाण उपस्चे दो तो यहां पर यहां से देखो यह कार्वन यह कार्वन यह कार्वन यह कार्वन यह कार्वन यह एक्जामपर पहला है फिर्ष और यह स्कम पड़ गया इसको अच्छी तरीके से देखना कि अगर में चार कार्बन कि एक संस्रा बना दू और उसमें एक संदफर जोड दू तो उसमें बोलते हैं हमोसाइकलिक हिट्रोसाइकलिक इसका नाम होता था थायोलें प्रिकाद किसा हो मयोडिक सब्सक्रायर पर सबस्दा लो जाओ होता है एलीवस्टैक्लिक। हिट्टोफ हो्मोसैक्लिक का सचंड टायक होता है एक रमतिक और अंटि का तर्ड होता है एंडी अरॉमिक। अब इसको समय करें तरीके से यह बहुत ही प्यार के लिए Eli cycle का मतलब है एक कोई भी डबल बोंड प्रिजंट नहीं होगा Eli cycle मतलब सिर्फ इसमें जो भी structure होगी उसमें single bond present होगे कोई भी double bond present नहीं होगा जिहां से देखलो यह वाली जो carbon structure जो सरस्चना है इसमें आपको एक डो तीन चार पाँच छैज शी real single bond दिने रहें इसमें आपको double bond नहीं दिखाई दे रहा है इसका मतलब ellisiclic compound ऐसे होते हैं जिन में double bond रिप्रिजेंटर नहीं होता है लिखे ना यह point करके ellisiclic जोविकों में double उपस्तितर नहीं होता next aromatic और anti-aromatic यह देखो बहुत ही प्यारा concept है और 11th class में आता है आप लोगों को याद नहीं होगा एक scientist थे हकल एक हकल नाम के जो scientist थे उन्होंने अपना rule दिया था हकल rule और हकल rule क्या था वो मैं आपको describe करने बाला हूं ध्यान से लेगा यह जो हकल rule है इसने aromatic और anti-aromatic दोनों compounds के दोनों टायर के compounds के लिए दो रूल दिये पहला दिया 4n plus 2 pi electron और दूसरा दिया 4n pi electron इस rule को समझते हूं अगर मैं यहाँ पर n की value 1 रखता हूं चीक है मैं 0 इपुट कर सकता हूं तो यहाँ पर आएगा चलो 1 इपुट कर लेते हैं 4n2 1 plus 2 मतलब 6 pi electron अगर मैं n की value 2 put करता हूं तो यहाँ पर आएगा 4n2 2 plus 2 जैसे कि मैंने बताया homocyclic 3 types, alicyclic, aromatic, anti-aromatic, hydrocyclic one type ही होते है हिट्रocyclic विसम चक्री है, ऐसी सरस्थना जिसमें carbon के लावा और तस्वीक बश्चेत हो, carbon भी है oxygen भी, carbon भी है इसका नाम याद रखना furane, इसका नाम याद रखना होता है thaiorane, कि सभी corner पर कौन से परमाण होते हैं, carbon परमाण होते हैं next, homocyclic के तीन डाइब होते हैं, हमें पढ़ना बहुत जरूरी है, हमें नोरे जरूरी है, पहले होते हैं, alicyclic, जिन में development उपश्चत है, नहीं होता, development प्रचेंट नहीं होता, आपको पता है, इससे structure में कोई development नहीं है, मैं कितनी भी, याद रखना, मैं concept से का रहा हूँ, alicyclic करना, हिंदी और इंग्लिस सब की परावर है, जबने को, alicyclic को हिंदी में alicycle ही बोलते है, aromatic को aromatic बोलते है, anti-aromatic को भी anti-aromatic बोलते है, next, हकल नाम के scientist ने, aromatic को anti-aromatic के लिए, एक rule दिया, aromatic compound के लिए दिया, 4 and plus 2 by like 2, n की value put करते है, 0 से, बहुत अच्छा concept है, 0 put की, यहां पर आएगा, 2 by like 2, अगर मैं n की value 1 put करता हूं, तो यहां पर 4 into 1 plus 2, 6 by like 4, 4 into 1 plus 2, 6 by like 2, अगर मैं n की value 2 put करता हूं, 4 into 2 plus 2, तो यहां पाएगा, 4 into 8 plus 2, 10 by like 2, ऐसे यह जो है, value बढ़ती जाएगी, तो अब देखो, यहां पर gap कितने electron का है, 2, 4, 4 electron का, 2, 4, 7, 6 plus 4, 10, 10 plus 4, 14, तो जैसे n की value बढ़ते जाओगे, आपके electron की number आता जाएगे, 4 and pi electron रखो, n is equal to 0, 0 pi electron, इसलिए इसकी value को से put करेंगे, बन से, n is equal to 1, 1 put किया तो क्या आएगा, 4 pi electron, n is equal to 2 put किया तो क्या आएगा, 8 pi electron, n is equal to 3 put किया तो क्या आएगा, 4 into 3, 12 pi electron, इसमें भी अगर value put करते जाएगे तो, आपके number of lektos मिलते जाएगे, सार यह जो आपने counting निकाली है, 2, 6, 10, 4, 8, 12, इसका मतलब क्या है, पिटा इसका मतलब है, हकल नाम की sentence ने एक चीज़ बोली थी, कि अगर किसी compounds में, यह pi electron, उपस्तितों, present हों, उससे तो बोलेंगे aromatic, अगर किसी में 2 हैं, 6 हैं, 10 हैं, तो वो compounds aromatic, और जिसमें 4 हैं, 8 हैं, 12 हैं, वो कौन सा, anti-aromatic, एक्जांपल दे रहां सर, यहां पर एक्जांपल, एक ही बार में समझने हो, देखो, सबसे पहले, आप एक एक्जांपल को जानते होंगे, जिसे हम बेंजीन बोलते हैं, जानते हैं लों बेंजीन, एक पाई लेक्ट्रों, दो, और ती, जान से देखो, कितने पाई बंद हैं, एक पाई बंद, दो बाई, तीन बंद, एक बंद में लेक्ट्रों, दो, तो तीन में कितने लेक्ट्रों छे, सर, बेंजीन में कितने पाई लेक्ट्रों हैं, पाई काउंट करने, यह सारी जो त स्रेक्टुर, जुंधी है सिंगल गोंडुन है तो शते सीथ सिघ्मा सैंगेटेट एक्डो तीद एक हम तेन चेल सिंह तो एक ह ahí और कितने पैंवल्ध है एक दूर्ण तो पैंवंद में कितने लेक्टन होते हैं च्छार पाईएटाउं एटाव्स यह अए अर्ध-ड है आप एक होसलों कि और या रखने हैं मेडिन ओर सूरिपबद से को डिफाइन करने के लिए और भी सर्थे होती है जो कि मैंने बता ही नहीं है इसका एक अच्छा लेक्चर बनाएंगे लेकिन जनरली मैंने जो रूल बता दिया है जो देखते हैं एक छूटा सा आइडिया दे दिया है कि ऐसे इलेक्ट्रों की बेस पर हम देख लेते हैं सर्थ होने को तो एक कॉन्जूगेशन होती है यह निकि मैं अनुनाध होना चाहिए प्रोपर तरीके से इस्ट्रिक्चर प्लेनर होनी चाहिए काफी सर्थ होती ही वह अलग से पढ़ाएंगे तो यह आपको जो है मैंने टायप सब्सक्राइब पढ़ा दिया है एक पर रवाइस करा दू अच्छे से वीडियो रोपके पूरा चार्ण पना लेना अपनी कोपे में सुन्दर तरीके से अच्छे तरीकी से लेग लेना ठीक है ओपन चैन पता है टू टायप सेटूरेटरड अनुसर्टरेडड असंत्राप्ट सेटूरेडड शेटूरेडड अनुसर्टरेडड डबल ट्रपल अलकेन, एलकीन, एलकेन, एन, इन, आयन, पैराफिण ऐलोलीफिण, एसिटिलीन, जठनल परूला एक का याद रखना है CNH2N plus 2 minus 2 CNH2N minus 2 CNH2N minus 2 यह मिलिया अब यहाँ पर paraffin क्यों होते है क्योंकि paraffin क्यों क्यों होते है कम क्यों होते है क्योंकि more stable अधिक स्ता ही होते है इसमें reaction पर क्या मिलता है ते लिए पदर्थ और यहाँ पर exclaims को मैं भी बताने बालू तो देखो अभी जो है मैं एक छोटा सा point बतारों आप लोगों को कि अगर मैंने इस general formula में N is equal to 1 रखा तो यहाँ पर जो है C1 1 रखेंगे तो H4 इसको बोलते है C1 और एक कारवन को क्या बोलते हैं बेटा math पीछे क्या लगएगा N तो जो हमें compound मिला उसका नाम क्या होता है methane हंदीम बोलते है methane हंदीम बोलते है methane English बोलते है methane अभी जो ना यह ऐसी gas होती है जितने भी natural resources होते है जितने भी प्राग्प्रतिक सुरूथ होते सबसे ज़ादो जो gas मिलती है हो कुन से मिलती है आपकी methane के सब्सक्राइब N222 रगा क्या अगया C2 2 into 4 plus 2 S6 तो यहाँ पर दो कार्व ने 8 लाश्ट में 8 क्या आजएगा 8 ठीक है हिंदी इसको बोलते है इसको बोलते methane ठीक है बीटर एक कार्व बोलते है इसको बोलते हैं ठीक है अब जोगो यहां पर एंदी में माले जहां से देख लेना इंगलिस में बोलते है methane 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 यहां से अगर मेरे यहां पर NQA1 रखी तो 1 करने पर आएगा C H2 और यहां पर आएगा double bond double bond CH2 NQA2 पूट करने पर दो कुट की C2 2224 H4 यहां पर आएगा NQA1 प्लस इन इसका नाम हो गया Ethene क्या होगे पेटा Ethene ऐसे तीन पर क्या जाएगा Propene आगे आपको यह homework दे रहा हूं है कि आप लोगों को यह एक से दस्तक फोरूम ले में काउंटिंग करके रखना है Methene Ethene Propene Butene Pentene सब बना के देखने हैं इसमें भी आपको Ethene, Propene, Butene Pentene सब आपको बनाए देखना है और यहां पर अगर में NQA2 पूट कर दो यहां पर आएगा C2 H2 अब यह जो C2H2 है इसकी इस्ट्रिक्टा बनाओ क्योंकि इसमें triple bond होता है C, triple bond C 1H 1H तो इसे gas का नाम होता है Acetylene gas Acetylene gas Acetylene gas Acetylene gas बोलते हैं यह जो gas होती है इस gas को bending gas के नाम से भी जानते हैं किसके नाम से bending gas यह जो gas होती है bending की रूप में काम देती है Next बात करते है Sir Alkins की हमारे सर ने बताया था कि Alkins जो है 2 number carbon से start होती है आपने तो यहाँ पर NH को बन से बताया है फिल्कुल सही एक बार competitive exam में क्योश्चन आया था कि Alkins का general formula होता है उसमें जो number of carbon होता है Alkins में कम से कम कितने हो सकते है तो उसमें जो है चार उपसंते एक, दो, तीन और दूसरा नन होतीज तो mostly बत्चे दो कर गया थे कि Alkin 2 से start होती है लेकिन याद रखना Alkin जो होती है वो N is equal to 1 से start होती है N is equal to 1 पर जो यहाँ पर यह compound मिलता है Double bone CH2 यह highly unstable होता है लिट्टू में highly unstable मतलब समझ रहे हो बहुत जादा इसका ही होता है highly unstable इसकी बज़े से इसको हम generally नहीं पढ़ता है लेकिन बनता यह भी है double bone CH2 बनता है लेकिन यह क्या होता highly unstable होता है प्रिकृती में नेचर में बहुती कम मत्रा में exist करता है इसलिए Lkin की शुरुआत भी 1 से होती है Lkin की भी N is equal to 1 से Lkin की इसके से लिए याद रगना है N is equal to 1 से लेकिन आपकी जितने भी Lkin होती है उनकी होती है N is equal to 2 से N is equal to 2 पर कुन सी gas मिलेगी S clean gas और जिसे हम जानते हैं Bending gas की रूप में कुछ रूप में बेटा Bending gas की रूप में यह चीज़े आपको याद रगनी है कि सब किस तरह से के बनता है इनको मैंने बता दिया है प्रॉपर तरीके से वीडियो को बार बार देखते हैं रूपीट सकते हो Homo, HITRO, Alicycle, Aromatic, Antymatic इसमें Wyn नहीं होता इन दोन में Wyn रहते हैं कितने वहते हैं उसके रूप बन जाता है हकल का एक होता है let's do होता है let's do सबस्केंदे और नंबर है आपको पता यह पारबन के साथ एक और इटम पर्जयन होगा oxygen Aya तो अब हम बात करेंगे नेक्ट लेक्षा की तो अम्मीदर कि आप लोगों को लेक्षर पसंद आएगा कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेशन बताना पर मुझे आप कोल कर सकते हूं मेरे को बहुत कर सकते हो कोल तो नहीं कर सकते हैं एट सेवन फूर वन एट वन जिरू त्री त्री जिरू जितने भी आपके डाउंस हैं बहुंचे आप इस नमबर पर बोट सब कर सकते हो ठीक है बेटा तो थैंक्यू और उन पिसली वारी वीडियो उतना प्यार देने के थैंक्यू वाइस